कभी ना कभी वो पल आ ही जाता है जिससे वह गबराता है और वो पल होता है जब आटान को सनतुष्ट किए बिना ही पुरुष्ट स्खलित हो जाता है अधिकतर यह परिशानी अपने आप ही सही हो जाती है लेकिन यह दिशीकर पतन का यह सिलसिला ज्यादा दिनों तक चलता ही रहे तो चिंता होना स्वाभाविक ही है आज यह नुस्खा में आपके लिए लेकर आ हूँ यह आपकी इन समस्या को खत्म कर देगा और आपको घोड़े जैसी मरदाना ताकत देगा दोस्तों अजका ये नुस्खा बहुत ही खास और आजमाया हुआ है तो दोस्तों नुस्खा बनाने के लिए आपको जिन चीजों की जरूरत पड़ेगी वे इस प्रकार है 1. गाई का दूद 2. बादाम 3. सूठ्यानी सूखी अद्रक का पाउडर 4. छोटी इलाइची का पाउडर 5. असली केसर नुस्खा बनाने की विधि आपको दस गिरियों बादाम की लेकर राद भर के लिए एक कटोरी साफ पानी में भिगो देनी है 5. अगले दिन सुबह इन बादाम की गिरियों का छिलका उतार ले और इनको सिल्बटे पर पीसकर चटनी सीब बना ले 6. 200 ग्राम गाई का दूद ले और ये पिसी हुई इन बादाम की गिरियों डाल कर थोड़ा सा गर्म कर ले 6. जब पीने लायक गर्म हो जाए तो इस दूद में एक चुटकी लायची पाउडर और एक चुटकी असली केसर मिलाकर अच्छे से चला ले 7. दूद को मीठा करने के लिए मिश्री अत्वा देशी खान का प्रयोग करें यह तैयार दूद रोज सुबह एक बार ही पीना पर्याप्त है यह दस दिन लगातार सेवन करने से ही अपना प्रभाव दिखाना शुरू कर देता है स्वस्थ लोग भी इस दूद का सेवन करके असीन ताकत को फ्राप्त कर सकते हैं इस नुस्खे का कोई साइट अफेक्ट नहीं है इसलिए इसको कितने भी दिनों तक सेवन किया जा सकता है ध्यान रखने वाली बात है कि दूद देशी गाई का ही लेना है और केसर भी असली ही होना चाहिए तो दूद तो इस पाइको एगभार जागा